नमस्कार आरके चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है आज आपके सामने एक मैं बेबी ड्रेस लेकर आई हूँ जो मैंने एक सेड बनाई है और बाकी आपको बनाना सिखाऊंगी देखो यह निची से शुरू होती है पर की तरफ जाती है यह चलो आपको बनाना सिखाऊंगी जे मैंने 40 फंदे डालके 2 लग्या मैंने सीधी सीधी की चड़ा ली चार से दू ग्ला एक दो यह वलिक चार सलेगा सीधी सीधी की चढ़ा के अब मैंने चार सलेगा सीधी उल्टी की च्ट़ा नहीं है पेले सीधी यह वाला डिजाइन बनाना नीचे वाला कटां से बन रहें न जिए वाले पूरी स्लाइज सीधी कर लूंगे जिए मैं नो नमबर की स्लाइज में बना रही हूँ और तीन प्लाइक मैंने उन लगाई है जि उन बहुत सौफ्ट है बच्चों के न बहुत जादा सौफ्ट डालने के लिए और बहुत गर्म भी है पहरे चार स्लाइगा सीधी सीधी है की फिर चार स्लाइगा सीधी उल्टी की हमने बनाने है सीधी आप उल्टी इसी आपने चार स्लाइगा डाल लो फिर देखाती हूं क्या करना है यह देखो चार स्लाइगा मैंने सीधी की जेच डाली वैसे तो यह वाला डिजैन आठ 8 और एक नो फंदे का नो फंदों का यह पैटर्न बनता है यह वाला कटां आपके पास फंदे ज्यादा है तो आठ आठ के साब से आप डालना जे मैंने 40 फंदे डाल लेया इसका थोड़ा से बढ़न पट्टी भी मैंने रखनी है इसलिए मैंने पहले 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 और 10 सेड़ों मैंने 10-10 फंदे किया है और बीच मैंने 8-8 फंदे ही रखे है यह देखो इतने बनने के बाद यहां से घुमाकर यह फंदा उतारेंगे और बापपत यह से इस स्लाई में डाल लेंगे उसको बना लूँ पिर एट दो तीन चार पांच छे साथ और आठ फिर ऐसे घुमाया ऐसे घुमाकर फंदे को उतारा बापस फंदा इसी में डाल लिया उसको आप बना लो पांच फिर एक दो तीन चार पांच छे साथ और आठ फिर ऐसे फंदा उतारा ऐसे घुमाकर इस स्लाई में डाल लिया और और बाक्की फंदे इधर मैंने दस रखे इधर मेरे फंदे दस आगे जा मैंने बनल पट्टी भी बनाने साथ साथ में अधर इस पूरी उल्टी डाल लो यह देखो पूरी इस लाई हो गई आप हमने इसमें सीधी सीधी से लहिया ही बनानी है यह देखो बीच में में डिजाइन बनाया ना इधर से देखो एक फंदा सीधा मैंने रखा रहा है इधर से हमारा उल्टा आएगा एक एक फंदा यह कैसी आएगा यह देखो कि यह फंदा जो हमने उल्टा आया था ना इसी को मैंने उल्टा बना दिया आप आप फंदे बुनके नोवे फंदे को हमने उल्टा बना दिया आप आप एक एक फंदा उल्टा फिर आठ फंदे बुने नोवे फंदे को हमने उल्टा उल्टी स्लाइ पूरी सीधी उसमें हमने कुछ नहीं करना लास्ट में हमारे फंदे जितने थे दस पंदे थे 10 थे 10 हमने सीधे बुन लिए उल्टी स्लाइ में हमने जो फंदा उल्टा से उदर से इधे से सीधा ही आएगा पुरा उल्पिवाई सिद्धिया एग पुरा उल्पिवाई सिद्धिया पुरा उल्पिवाई सिद्धिया एग अब हमने जहां बटन होल बनाना है चार फंदे हमने बुन लिये धागा आगे दो का एक अजये देख पूँए अजये देखों बटकी फंदे सीधे धागा आगे एक फंदा उल्पिवाई एक दो तीन चार पांच छे साथ और आठ फिर फंदा उल्पिवाई इसे आप बना लो इतना बना कर आपको मैं दिखाती इतना तक बना कर आपको मैं दिखाती जिए अब हमने इसकी कटिंग करने यह मौंडे की यह हमने सीधी तरफ से कटिंग की थी यह हमां उल्टी तरफ से करेंगे क्योंकि इधर से करने यह इधर से यह मैंने बटन होल भी बना लें बीच बीच में और मैंने 43 यह मैंने स्रहिया डाली है यह वाली है सीधी सीधी की 43 बनती है चुला आप मौंडे की कटिंग करते हैं यह वाली एक दो प्रक्राइब कि तीन चार और यह पांच पांच फंदे मैंने बंद कर दिये अब पूरी स्लाई हमारी सीधी अब हमने बीच में जड़ा उल्टा फंदा डालते थे वह मैंने डालना बंद कर दिया आप चाहे तो पूरा उपर तक ले जा सकते मैंने नीचे छोड़ दिया उसको नीचे तक की रखा पूरी सीदी से लाइ अब हमारी सीधा पासा आगे हैं सीधी तरब से आपने सीधा ही बुनना पर प्लोप मैं सीधा हुबाभा जहां से हमने दो फंदों का एक करना हर सलाई में हमने दो फंदों का एक करते जाना एक फंदा लास्ट वाला वैसे बुन लेना यह वाला इसा बनेगा यह वाला कि अगो दिखाते हैंए नसदीग से यह वरला यह सही है डीश लई में हर स्लाई में हमने दो का एक करते जाना ए हुढ फ्यूट्य Suddenly पूरी सीधी भी थे जाना YES की कर आपको फीर दीखाते हो पूरी स्लाई सीधी हीडाल लोग टीव अब सीधी से लाई है यह देखो लास्ट में तीन फंदे हो यह उस तो पहले दो फंद्या को एक कर देना लास्ट फंद्या हमने ऐसे बना ऐसे हर सलाई में आप ऐसे फंदे एक कटाते जाना और थोड़ा बनार के आपको मैं दिखाती हूं यह देखो मेरा बन गया उपर मैंने 14 फंदे मेरे बचे हैं पूरे फंदे कटाई करके 14 फंदे बच गए अब हम इसे बंद कर देंगे ऐसे पूरे बंद कर देंगे कि यह मारा दोने सेड़ा बनके त्यार हो गई जहां पटन लगा देंगे पूरे उपर तक नीचे तक अब हम पीछे वाला हिसा इसका बनाएंगे वह अपको दिखाती है कि यह पीछे वाले हिस्से के मैंने सतर फंदे डालके पहले नीचे वह डिजाइन डाला कटां से बना ले मैंने वह बॉर्डर पूरा बनाकर कि देखो इतना मैंने त्यार कर लिया है कि इसके ब्राप्र का कि अब हम इसकी कटिंग डाल लेंगे है कि एक दो और तीन बाक्की स्लाइब पुरी सीधी पुरी सीधी डाल लो पुरी स्लाइब खतम होने के बाद उर्टी स्लाइब में हमने फिर उसकी दुस्री तरफ के बंदे भी हमने कटाने हैं एक दो और तीन थ्री फंदे हमने कटा दिए अब पुरी स्लाइब सीधी सीधी स्लाइब हमारी आ गई जैसे हमने आ गया इससे में फंदे कटिंग की थी न वैसे एक फंदा ऐसे उतारा इनको ऐसे फोल्ड किया उल्टा के दो का एक ऐसे हमने उपर थोड़े दो का एक करते जाना हर स्लाइब में पूरी स्लाइब सीधी डार लो लास्ट में भी हमने फिर दो का एक करना उधर फंदा उल्टा के किया था इधर वैसे ही कर लेना एक फंदा हमने ऐसे पुम ले दोनों तरफ से हमने दो दो फंदे का एक करते जाना कि उल्टी स्लाई में हमने कुछ नहीं करना सीधी स्लाई में हमने दो का एक करते जाना थोड़ा था बना कर आपको फे मैं दिखाती हूं आ देखो इतना मैंने बना लिया दोना तरफ से इतनी इतनी अब हमने फंदे आदे कर लेने है कि यह फंदा दो का एक करके तीन चार मांच अब फंदे आदे आदे करके दो ही से इसके कर लेने हमने आदे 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 एक्की की फंदे हमारे आज एक फंद हमने यहां से बंद कर दिया एक दो तीन चार पांच छे एक तो तीन चार पांच छे साथ आट नो दस यह हमारे 20 फंदे हो गए इधर हमारे 21 फंदेख हमने बंद करना भी अब यहां से हमने टर्न ले ले लिए बापस तो कर दोड़ा दो कैक झाल तब फिर आएक रम बंदसकोंμεने सक्षीरोस स्व्यक्यष्ट। आप सीधा सीधा उपर बुनते जाना थोड़ा सा बना कर आपको मैं दिखाती हूं एक फंद आपने हमने और बंद करना इधर से आपको दिखा देती हूं आप हमने कुछ नहीं करना आप हमने सीधा सीधा ही उपर तक थोड़ा बुनना आपको बना कर दिखाती हूं यह देखो जैने बीच में आधे-आधे करने के बाद मैंने एक पासाइड पूरी बना ली है और इसके ऐसे शेप डालनी है यह पूरी मैंने इस लहें डाल ली है जी मैंने एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, तस, ग्यारा, बारा, तेरा, चौरा, पंदरा, सोरा, सोरा, स्तारा, ठारा, उनिस, बीच, ट्वंटी वन सलाइया मैंने सीधी-सीधी किया है चड़ा ली है अब क्या करना कि अशेशी प्रा ली हो। जिए तीन फंदे पीछे वरे छोड़ देने जहां से हमने बापस ले लेना तीन तीन फंदे हमने छोड़ के हर स्लाई में हमने तीन फंदे पीछे छोड़ने जाना पेले तीन छोड़े थे तीन अब छोड़ दिये पेले यहां तीन फिर तीन है वापस पीछे पीछे देने पृड़े बापस प्रेवार प्रेटीन फेटीन अब फिर तीन ऐसे अपने पूरे छोड़ते जाना प्रेले भी तीन छोड़े फेटीन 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 और फेटीन अब आपपस तेन रह गए जो देखो इसकी शेप ऐसी बन गई इधर से भी और इधर से भी अब आगे हम इसके कालर बनते हैं एक स्लाई हम सीधी वैसे चड़ा लेंगे पूरी स्लाई ऐसी सीधी इसलाई पार आगे इसलाई आगे अगे एक साट आगे जो आए कि अधा कि अधा कर दो कि अधा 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 यह देखको मेरा एक सेड मैंने कॉलर बना लिया ऐसे यह आगे वाला हिस्सा यह पीछे वाला इसको जहां से हम ऐसे स्टिच करेंगे यह कैसे बनाना आपको मैं दिखाती हूं यह 13 फंदे डाले ले एक दो तीन चार पांच छे शराया मैंने सीधी सीधी की डाल ली है अब पीछे वाला हिस्सा जो है एक वन्दाइस का और एक वन्दाइस का तो नगा एक इसके भी ठारा फंदे हैं और मुंड़े के हमने जो रखे थे फंदे वो भी ठारा थे ऐसे पूरे फंदे हमने इसके इसको इसके साथ जोड़ देना इस एफ पूरा इसके साथ ऐसे इसको आटैच कर लेना आ पूरा से कम्प्लीट कर लो तैच हो गया अब उल्टी स्लाइब में हमने सीधा यह बुन पूरी सिलाई सीधी अब हमने क्या करना देखो तीन चार पांच छी साथ आठ और नो नो फंदे हमने एक दो तीन नो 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 फंदे हमने कर लिए अब हमने नो फंदे पहले बनाने यह देखो जारी ना डल जाए इसके लिए ऐसे करके इसे ऐसे कर लो बापस एक बार हमने आदे भंदे बुनने एक बार हमने पूरे भंदे बुनने अब हम पूरे बुन जाएंगे स्लाइग उल्टी स्लाइ पूरी सीधी पूरी स्लाइ सीधी सीधी स्लाइ में आपने फिर नो फंदे बुनने अब तो जिन नो फंदे होगे धागा आगे किया फंदा उतारा धागा पीछे किया फंदा बापस ले लिया और ऐसे जाली नहीं पड़ती तो फिर बापस नो फंदे बुनने लेने इए पूरी स्लाइ बनाने आप अब हमने पूरी स्लाइ बना लेने पूरी स्लाइ बना लेने पूरी इसे इसे नो फंदे बनाने में एक बार नौ फंदे बनाने दूसरी बार हमने पूरे स्लाइ बनाने एक दो थीच एक ला कूं और फिर आपने बापस इसको ऐसे बुन लेना एक बार हमने आदे फंदे बुनने एक बार हमने पूरे यह देखो यह देखो जो गले के आगे आगे आएगे न वो हमारे एक बार बुनने और इधर वाले हिसी के हमने वो बुनने आगे दो बार यह देखो चोटा बने गया का हम खिलर के आगा कालर ऐसे आप बना लो आपको भी दिखाती है अचिए देखो इतने मैंने पना लिया है प्रेले पूरी स्लाइड डाल लेंगे और इसले अचिए दागा आगे किया फंदा उतारा दागा पीछे जहां से बापस एक बार हमने नो फंदे बुने दूसरी बार हमने पूरी स्लाई डालने अब फिर गुल्टी स्लाई आई है जो हम पूरी डाल लेंगे पूरी अब बसे आपने ध्यान रखना है जो हमने फंदे जने हमने दो वाई बुनना है वह हमारा बार वाला हिस्सा हो अंदर वाला हमारा हिस्सा ये वाला हो यह देखो मैंने ऐसे जोड भी लिया एक साइड में तो यहां यहां से हमने इसको ऐसे जोड दी है थोड़ा सब और बनाना है पूरा हो जाएगा पूरा करके आप को दिखाती हूं यह देख हो हो गया अव हम से बंद कर देंगे बल्कुल सिम्पल ऐसे पुरा बंद करते है देख बुरा बन गया यह मैंने यहां से गिनों एक तो तीन चार पांच छे साथ आठ न्याराँ ड्याराँ बाराँ देराँ 14 15 16 17 18 19 20 12 31 22 22 22 23 25 25 25 मैंने जिसलाई डाल लियां यह वाली नहीं यह वाली यह ज्यादा है यह काम है जो हमारा अंदर को आना कार्लर का हिस्सा अब हम इसे स्लाई कर देंगे जहां से हमने ऐसे स्लाई करने जैसे यह देखो कितना मैंने छूड़ा है एक दो तीन चार पांच एक दो एक दो तीन चार पांच यहां से हमने स्लाई करने यह देखो अंदर से हुआ नएडिए पर एक देखो अड़िक एसी लेन आमने अ्रेक मैं जयाओे है कि अच्छे लगा रहे हैं ऐसे आएगा पीछे से ऐसे हमने सिलाई करने है यह देखो आगे वला हिसा ना जो इसके पीछे तेसे हमने से के अच्छे से लगा झात करने है एक देखों दो आगे एक रता पे वगा झाते लगा हैं टुछे अगा है जा है तो जगे वहाँ उजगा है एक फिसा हार को स्टेपले लेना आपने जितना हमने रेक किया है एक दो तीन चार पांट जैसे आ जाएंगे पूरा करके आपको दिखाती हुए मैं यह देखो जा हम थोड़ा सा पक्का करते हैंगे पूरा त्यार हो गया नीचे से लेकर आउपड यहां बटन लगा देंगे और आप कुछ भी बनाकर जहां लगा सकते हो बजार से मिल जाती है यासी कोई डोल लगा दो कोई को फ्लावर लगा दो कुछ भी लगा सकते हो आप जाए इसे दो सो ग्राम उन लगी है हमारी और यह दो धाई साल के बच्चे के लिए अराम से आजाएगा आपने थोड़ा बड़ा पनाना हो थोड़ा लंबाई इसकी बढ़ा लो फंदे इतने ही रखना कि फंदे काफी हो है इसमें देको थैंक यू लाइक शेर सब्सक्राइब करना मत भूलना